पश्चिम चमपारण जिले के मैनटांड प्रखंड स्थित एक प्राथमिक विद्यालाय में बुधवार की दोपहर विद्यालाय में ही पढ़ाने वाले BPSC शिक्षक एवं शिक्षिका को पांचवी कक्षा की छात्राओं ने आपत्ती जनक स्थिती में देखा। छुटी के बाद छात्राएं घर गई और अभिभावकों को शिक्षक और शिक्षिका की हरकत की जानकारी दी। मामले की जानकारी के बाद अभिभावकों में आक्रोश पैदा हो गया चूंकि स्कूल बंध हो चुका था और सभी शिक्षक अपने घर चले गए थे। इसलिए गुरुवार की सुभाय में स्कूल खुलते ही करीब 10 बजे के आसपास दरजनों अभिभावक स्कूल पहुँच गए और शिक्षक एवं शिक्षिका की अश्लील हरकत की जानकारी प्रधाना ध्यापक को दी। अभिभावकों के आक्रोश को देख प्रधाना ध्यापक ने उन्हें समझाने का प्रयास किया, लेकिन मामला शांत होने के बजाए बढ़ता गया। स्थिती को गंभीर होता देख प्रधाना ध्यापक ने आरोपित शिक्षक एवं शिक्षिका को प्रधाना ध्यापक कक्ष में सुरक्षित कर इसकी सूचना प्रखंड शिक्षा पदा ग्रामीनों का स्कूल में चल रहे अश्लील कारनामों के विरोध में कड़ा प्रदर्शन चल रहा था। मौके पर पहुंची बीयों ने पहले आक्रोशित ग्रामीनों को शांत कराया। बीयों के साथ पहुंचे बीयारपी बिहारी राम, एमडियम प्रभारी शशिकुमार और लेख पाल। निर्भय कुमार ने मामले की जाच की वर्ग कक्ष में बुला कर छात्राओं से पूछताच का सिलसिला शुरू हुआ। चात्राओं ने बताया कि बुधवार की दोपहर में मिड़े मील खाने के बाद सभी बच्चे बाहर खेल रहे थे। इसी दोरान पांचवी कक्षा की छात्राओं जब वर्ग कक्ष में आईं तो BPSC शिक्षक और शिक्षिका को आपत्ती जनक स्थिती में देख कर वापस लोड़ गई। जांच में हुई आरोप के सत्य होने की पुष्टिमा मल्ले में बीयों ने बताया कि जांच में आरोप सत्य पाया गया है। शिक्षा के मंदिर में अनुशासन हींता को बरदाश्त नहीं किया जाएगा। जल्द ही मामले में कारवाई के लिए वरिय अधिकारियों को प्रतिवेदन भेजा जाएगा। उधर आरोपित शिक्षक एवं शिक्षिका का कहना है कि वर्ग में दोनों एक साथ थे। जिसे देख छात्राओं ने गलत समझ लिया है मोबाईल की जांच से खुलेगा राजमिली जानकारी के अनुसार उक्त विद्यालय में प्रधाना ध्यापक समेत कुल छह शिक्षक हैं। चार शिक्षक नियोजित हैं और एक शिक्षक एवं शिक्षिका की पदस्थापना BPSSE से 2023 में हुई है। अभिभावकों ने आरोप लगाया कि शिक्षक और शिक्षिका की अशलील हरकत पिछले कई माह से चल रही थी, जिस विद्याले में गुड टच, बैट टच को लेकर छातरों को जागरुक किया जाता है, वहीं ये दोनों वर्ग कक्ष और स्कूल की चछत पर अशलील सेलफी लिया करते थे। अभिभावकों ने दोनों के मोबाईल की भी जाच करने की मांग की है।